जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अगर आप भी मेरी तरह क्रिकेट के फ़ैन हैं तो ऑब्वियस सी बात है आपकी भी एक नज़र आईपीएल के रिटेंशन के ऊपर टिकी हुई होगी कि भाई आखिर कौन खिलाड़ी अंदर रहेगा और कौन खिलाड़ी नहीं रहेगा। दरअसल इस बार के आईपीएल में राइट टू मैच कार्ड ने बहुत हद तक टीमों के गणित को सुधार भी दिया है और बिगाड़ भी दिया है। सुधार ऐसे दिया है कि जो मुंबई और हैदराबाद या बैंगलोर सरी की टीम्स हैं, ये अपने अहम खिलाड़ियों को रिटेन ज़्यादा से ज़्यादा कर सकती हैं। वहीं बिगाड़ने की बात करें तो दिल्ली और पंजाब की टीमें जो कि लगभग हर साल ही अपनी टीम बदलती हैं, उनके लिए थोड़ा सा सिरदर्द इस बार बढ़ जाएगा। तो ऐसे में ज़रा बात करते हैं हम लोग कि भाई आखिर किस टीम से कौन से संभावित रिटेंशन हो सकते हैं और किन खिलाड़ियों को लेकर इस समय बातें चल रही हैं। दरअसल आईपीएल की जो रिटेंशन विंडो है वो कल देर शाम पाँच बजे तक बंद हो जाएगी। मतलब कल शाम को पाँच बजे तक जितनी भी आईपीएल की टीमें हैं वो सब की सब आईपीएल गवर्निंग काउंसिल के सामने अपने रिटेंशन के लिस्ट को रख देंगी। अब जो नेगोशिएशंस हैं फ्रेंचाइजी और प्लेयर्स के बीच में, वो भी ऑब्वियस सी बात है फाइनल स्टेज में ही होंगे। एक फ्रेंचाइजी रिटेन करने के तौर पर अगर हम बात करें तो छह प्लेयर्स को मैक्स टू मैक्स रिटेन कर सकती है, जिनमें से कि एक अनकैप प्लेयर का होना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप बात करें तो राइट टू मैच कार्ड भी छः इस्तेमाल हो सकते हैं, लेकिन वही बात है, या तो आप रिटेन छः कर लें या फिर आप राइट टू मैच कार्ड का इस्तेमाल छः बार कर लें। लेकिन इन सब के बीच में अगर हम ओवरऑल बात करें तो हर एक फ्रेंचाइजी के पर्स में इस समय 120 करोड़ रुपए हैं और उन 120 करोड़ रुपए से वो IPL 2025 के लिए अपनी टीम बनाने की कोशिश कर रही हैं। दस टीमों के कुल जमा 1200 करोड़ रुपए इस बार दांव पे लगने वाले हैं, तो ऐसे में रिटेंशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। कुछ रिटेंशन हैं जो कि ऑब्वियसली बात है प्रेडिक्टेबल हैं, जैसे कि विराट कोहली का हो गया, गिल का हो गया, संजू सैमसन, जायसवाल, पैट कमिंस, राशिद खान। ये एक्सपेक्टेड है कि इन लोगों को इनकी जो मौजूदा टीमें हैं वही की वही रिटेन करेंगी और उनमें कोई भी ज़्यादा बड़ा बदलाव नहीं आएगा। लेकिन कुछ ऐसे नाम भी हैं जिन्होंने कि बहुत ज़्यादा हाइप को जनरेट करके रखा हुआ है और लगातार हेडलाइन भी बना रहे हैं। इनमें सबसे बड़ा नाम है ऋषभ पंत का, जिसने कि सोशल मीडिया पर एक क्रिप्टिक पोस्ट करके पूछा था कि क्या मुझे ऑक्शन के लिए जाना चाहिए और मैं वहां जाऊंगा तो मैं बिकूंगा या नहीं, और अगर बिकूंगा तो कितने में। इस सवाल ने कहीं ना कहीं एक बहुत बड़े सवाल को ट्रिगर कर दिया था कि क्या आ, इनकी जो मौजूदा आईपीएल फ्रेंचाइजी है वो उनको रिटेन करने की कोशिश नहीं कर रही। वहीं एक बहुत ही अजीब से सच की अगर हम बात करें, लेकिन आईपीएल में ऐसा हो रहा है कि आईपीएल गवर्निंग काउंसिल ने पिछले महीने एक रूल को वापस लेकर आए हैं जो कि इंटरनेशनल प्लेयर के अनकैप प्लेयर के तौर पर खेलने का रूल है, और उसके तहत अगर पाँच साल तक किसी खिलाड़ी ने भारत के लिए नहीं खेला है तो एज एन अनकैप प्लेयर अपनी टीम के साथ में जुड़ सकता है। और कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि धोनी के लिए। क्यों? क्योंकि धोनी ने अपना जो आखिरी ओडीआई था वो टीम इंडिया के लिए साल 2019 में खेला था ओडीआई वर्ल्ड कप के दौरान। ये डिसीजन कहीं ना कहीं टेलर मेड दिखाई पड़ रहा है सीएसके के लिए। तो ऐसे में सीएसके के पास में अब एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो धोनी को सिर्फ चार करोड़ रुपए में रिटेन कर सकते हैं, और ऑब्वियस सी बात है ये उनके लिए एक तरह की विन विन सिचुएशन भी रहेगी।
धोनी के अलावा अगर हम बात करें तो रविंद्र जडेजा भी इनकी टॉप पिक रहने वाले हैं और इसके साथ ही ऋतुराज गायकवाड़ भी रहेंगे। और इसके अलावा ये बात एक देखने वाली होगी, क्या सीएसके शिवम दुबे को ऑप्ट करता है, जिन्होंने कि पिछले सीजन में मिडिल ऑर्डर में एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया था बैट से और बॉल से दोनों से। बाकी प्लेयर की बात करें तो मथीशा पथिराना को माना जा रहा है कि मोस्ट लाइकली सीएसके जो है रिटेन करेगी। इसके अलावा एक सबसे बड़ा रिटेंशन के ऊपर सवाल जो उठ रहा है वो हो रहा है रचिन रविंद्र को लेकर, जो कि फिलहाल इंडिया के टूर पर है न्यूजीलैंड की तरफ से और बहुत शानदार गेम दिखा रहा है। तो उसको लेकर भी बात चल रही है कि भाई सीएसके रचिन रविंद्र को भी रिटेन कर सकती है। वहीं बात करें अगर रोहित की, तो इस तरह की रिपोर्ट सामने आ रही थी कि रोहित जो है लास्ट ईयर जो भी कुछ हुआ है वो पांड्या वाला पूरे सिनेरियो के बाद में, वो अपनी आईपीएल फ्रेंचाइजी मुंबई को छोड़कर किसी दूसरी फ्रेंचाइजी की तरफ से खेल सकते हैं। इस बारे में बहुत बातें चली थी क्योंकि कैप्टेंसी को लेकर काफ़ी बातें हो रही थी। इवन कुछ जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स हैं उनका भी कहना था, यही मानना था कि रोहित को आईपीएल अब मैं मुंबई का साथ छोड़कर किसी दूसरी टीम का हाथ थाम लेना चाहिए, जिससे कि उनको एक कप्तान के तौर पर रिटायर होने का मौका मिले, क्योंकि आईपीएल में वो बहुत सक्सेसफुल कप्तान रहे हैं। लेकिन अब जैसे कि बात सामने आ रही है कि महेला जयवर्धने को यहाँ पर हेड कोच बना दिया गया है, तो जयवर्धने और रोहित शर्मा का जो कॉम्बिनेशन है वो एमआई के लिए बहुत शानदार रहा है। आ, तीन आईपीएल टाइटल 2017 से 2022 के बीच में अभी तक एमआई को जयवर्धने कोच रहते हुए ऑलरेडी जिता चुके हैं। श्रीलंका के जो ये एक्सपर्ट कोच है उनका यही मानना है रिटेंशन के लिए कि भाई रोहित को तो यहाँ पर रहना ही पड़ेगा, और एमआई की जो हिस्ट्री रही है वो ऑब्वियस सी बात है वो नए लीडर को सेटल होने के लिए काफ़ी हद तक टाइम देते हैं, तो यहाँ पर यह चीज़ एक देखने वाली होगी। रोहित शर्मा ने अभी अभी इंडिया को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी जिताया है, तो ऐसे में ये बात एविडेंट है कि मुंबई जो है वो काफ़ी सेंटिमेंट्स के साथ में लास्ट सीजन में उतरी थी और वहाँ पर उन्होंने देखा था कि रोहित शर्मा को लेकर फैन की दीवानगी क्या है। प्योरली अगर हम एक्सपीरियंस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो शर्मा को रिटेन किया ही जाएगा, ये बात तय है। और ऐसा ही कुछ बुमराह के साथ भी है, सूर्यकुमार के साथ भी है। अपार्ट फ्रॉम पांड्या के अलावा इन खिलाड़ियों को तो रिटेन किया ही जाएगा। लेकिन अगर हम बाकी दो की बात करें तो वहां पर ट्रिक फंस रही है तिलक वर्मा, जिसने कि पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहा है फिलहाल में। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक नाम और आ रहा है, नेहाल वधेरा, ये एक नया नाम और निकल कर सामने आ रहा है, इसको कि ये लोग रिटेन कर सकते हैं। वहीं बात करें Kl राहुल के लिए तो ऑब्वियस सी बात है भाई, Kl राहुल की बैटिंग में काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं। ये ना सिर्फ हमने आईपीएल में देखा था बल्कि मौजूदा समय में जो हम सीरीज देख रहे हैं उसमें भी देखा, सेकंड मैच से तो ड्रॉप भी कर दिया गया राहुल को। तो ऐसे में और जो आईपीएल 100 जो Kl राहुल ने लगाई हैं वो हमेशा ओपन करते हुए लगाई हैं, लेकिन जो स्ट्राइक रेट है वो 136 का इस पोजीशन के ऊपर रहा है। एंड ऑब्वियस सी बात है आज की तारीख में जिस तरीके की बैटिंग बढ़ रही है वो एक तरीके से कम लगने लगा है। कुछ इस तरह की रिपोर्ट्स भी सामने आई थी कि आरसीबी जो थी वो Kl राहुल को लेने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड थी, लेकिन फिलहाल के लिए राहुल को लेकर कुछ भी कहना बहुत जल्दबाजी होगी, क्योंकि फिर जिस तरीके से राहुल का भी परफॉर्मेंस है वो मतलब किसी को भी पसंद नहीं आ रहा है। लखनऊ सुपर जायंट्स जो है, लेकिन फिलहाल ये बात तय मानी जा रही है कि वो राहुल को रिलीज कर देंगे। और कहीं ना कहीं जहीर खान ने भी इस बात को, एक मेंटर के तौर पर वो जुड़े हैं, जहीर खान ने भी इस बात को क्लियर कर दिया है कि जो राहुल की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी सवाल खड़े करने वाली है। लखनऊ जो है वो प्रिटी कन्विंस है अपने रिटेंशन को लेकर। ओवरसीज प्लेयर्स में निकोलस पूरन और मार्कस स्टोइनिस को वो लोग बिना सोचे समझे रिटेन करने वाले हैं और वहीं पर उनके पास राइट टू मैच कार्ड का ऑप्शन रहेंगे ही जब बात ऑप्शन की आएगी। इसके अलावा अगर इंडियंस की बात करें तो रवि बिश्नोई, मयंक यादव, आयुष बदोनी और मोहसिन खान, ये वो खिलाड़ी रहने वाले हैं जिनको कि ये लोग पिक पिक कर सकते हैं। आइडियली अगर हम लोग बात करें तो वो चाहेंगे कि एक इंडियन जो कि इंटरनेशनल हो वो साइड को लीड करे, लेकिन राहुल उनकी नज़र में बिल्कुल भी वो खिलाड़ी नहीं है। सबसे ज़्यादा परेशान अगर कोई टीम है तो भाई वो है केकेआर। दरअसल केकेआर का जो एवरेज परसेंटेज पर सीजन रहा है रिटर्न का, वो बाकी टीमों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा हाई रहा है। सबसे ज़्यादा मैच विनर भी इनके ही पास में है। आंद्रे रसेल, सुनील नारायण, अगर ये दोनों अवेलेबल हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये लोग पूरे गेम खेलेंगे। ये ऐसे नहीं है कि आधे बीच में आपको छोड़कर जाएंगे। इसके अलावा वरुण चक्रवर्ती है, वेंकटेश अय्यर है, ये बोथ जो प्लेयर हैं ये बहुत वैल्यूड प्लेयर हैं अगर हम बात करें इंडियन क्रिकेट सिनेरियो की। इसमें आप रिंकू सिंह और फिल सॉल्ट को भी जोड़ दीजिए तो ये भी दो ऐसे बैट्समैन हैं जो कि आज की क्रिकेटिंग सिनेरियो में शायद सबसे बड़े और डिस्ट्रक्टिव प्लेयर हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे सामने अभी केकेआर के साथ ये आती है कि श्रेयस अय्यर को तो अभी तक हम लोगों ने गिना ही नहीं है जो कप्तान रहे हैं। अय्यर का सीजन जो है कोई बहुत शानदार नहीं रहा था, लेकिन 2024 में बंदे का स्ट्राइक रेट 146 रहा था जो कि उसका करियर बेस्ट रहा है। आ, इसके अलावा अय्यर के जो ऑन फील्ड डिसीजन थे वो भी ऑन पॉइंट थे। हालांकि गौतम गंभीर को माना गया कि भाई वो चीफ स्ट्रेटेजिस्ट थे इन सब चीज़ों के पीछे, बट स्टिल कप्तान कप्तान होता है। तो गंभीर ने एक तरीके से श्रेयस अय्यर के साथ मिलकर ये डिलीवर किया था जो कि सीजन इंडिया केकेआर ने जीता है। तो ऐसे में अब केकेआर के सामने जो बहुत बड़ा डायलमा है वो यही है कि क्या वाकई में केकेआर अपने कप्तान को ही रिटेन नहीं करेगी। कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा आपका क्या कुछ कहना है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।